नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है आप अपने अंदर एक महाशक्ति को लिए हुए घूम रहे हैं जो कि आपके सारे सपनों को साकार कर सकता है, आपके लिए असंभव को भी संभव बना सकता है। ये है आपका brain या आपका mind. लेकिन मित्रों, आप ये कहेंगे मेरे जीवन में तो वही होता है जो कि मैं नहीं चाहता, दुर्भावना, दुर्घटना, असफलता, रिश्तों की दरार, धोखा, और वो चीज़ें कभी नहीं होती जो कि मैं चाहता हूँ, अच्छी हेल्थ, सफलता। तो इसका कारण है आपका brain. मित्रों, आपका brain आपकी लाइफ का ब्लूप्रिंट है। जिस तरह से एक बीज ये डिसाइड करता है कि पौधा कैसा होगा, एक डी एन ए ये डिसाइड करता है कि कैसा आपके शरीर का प्रोटीन होगा, उसी तरह से आपके brain के प्रोग्राम या न्यूरोलॉजिकल सर्किट्स डिसाइड करते हैं कि आपकी लाइफ में क्या एक्सपीरियंस आएगा। और अगर आप अपने लाइफ के अनुभव को सच में बदलना चाहते हैं तो आपको अपने brain को बदलना सीखना ही पड़ेगा, जो कि आज के इस वीडियो का टॉपिक है। मित्रों, अफसोस की बात तो ये है कि हम अपने कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हैं, अपने मोबाइल को बार बार अपडेट करते हैं, लेकिन किसी स्कूल ने हमें ये नहीं सिखाया कि किस तरह से हम अपने brain को अपडेट कर सकें, REWIRE कर सकें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने brain को REWIRE कर सकते हैं। वो नेगेटिव प्रोग्राम जो कि आपके लिए काम नहीं कर रही हैं उसको उखाड़ फेंकें और वो प्रोग्राम्स उसके अंदर डालें जिससे कि आपको सफलता मिले, हेल्थ मिले, शक्ति मिले, ऊर्जा मिले, खुशियां मिले। अब brain को REWIRE करने के लिए सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि आपका brain आपके विश्व का निर्माण कैसे करता है। जैसे मेडिकल साइंस में सबसे पहले एनाटमी पढ़ाई जाती है, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में सबसे पहले एरोस्पेस और एरोप्लेन की बनावट बताई जाती है, उसी तरह से इस प्रोग्रामिंग के लिए आपको अपने brain के फंक्शन को, कार्यकुशलता को समझना पड़ेगा। मित्रों, हमारे brain का काम है विचारों का निर्माण करना। ये विचार हमारे शरीर में एक रासायनिक बदलाव लाते हैं, केमिकल चेंज लाते हैं, जिसको कि इमोशन कहा जाता है। ये इमोशन सकारात्मक हो सकते हैं जैसे दया, प्रेम, करुणा, या नकारात्मक हो सकते हैं क्रोध, जलन, ईर्ष्या, दुख, थकावट इत्यादि। अब ये थॉट और ये इमोशंस ये मिलकर हमारे शरीर के चारों तरफ एक वाइब्रेशन का निर्माण करते हैं। ये वाइब्रेशन हमारी क्वांटम फील्ड के साथ इंटरेक्ट करती है, बात करती है और उसके बेसिस पे ही हमें हमारे लाइफ के रिजल्ट्स मिलते हैं। अब अगर हमारे विचार और हमारी भावनाएं ये आखिर कहाँ से आते हैं? ये आते हैं हमारे brain के प्रोग्राम से। और हमारे brain के प्रोग्राम क्या हैं? कुछ नर्व सेल्स आपस में एक साथ जुड़ जाते हैं किसी खास काम को करने के लिए, वो हो गया brain का प्रोग्राम।
तो अब हमारे brain के जितने प्रोग्राम्स हैं, पंचानवे प्रतिशत प्रोग्राम नेगेटिव हैं, क्योंकि आखिर वो बनते कैसे हैं? हमारे वातावरण से और हमारे अनुभव से। हम उस वातावरण में रह रहे हैं जहाँ के नब्बे प्रतिशत लोग नकारात्मक सोचते हैं। अगर कोई बड़ी बात आपने कर दी तो लोग आपका मजाक उड़ाएंगे। अगर आपने कहा कि मैं बिजनेस शुरू करना चाहता हूं तो आपके पापा कहेंगे पूंजी कहां से आएगी, यह असंभव है। अगर कुछ आप डॉक्टर बनने की बात कर दिए तो पूरी सोसाइटी आप पे हंसने लगती है। हम उस वातावरण में रहे हैं और इसके कारण हमारे नकारात्मक जितने भी सर्किट्स हैं, प्रोग्राम्स नेगेटिव हैं और इसके कारण जो हमारे रिजल्ट्स आ रही है वो रिजल्ट भी नेगेटिव है। brain की शक्ति को गहराई से समझने के लिए यहाँ मैं आपको एक ऑडियो बुक रेफर कर रहा हूँ। इसे आप कहीं भी सुन सकते हैं। आपको ऐसा लगता हो कि मेरे पास टाइम नहीं है, इंग्लिश में बहुत सारी बुक्स हैं, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया है KuKu F M ऐप ने, जो कि हमारी स्पॉन्सर ऐप है। इस ऐप ने हिंदी और बहुत सारी रीजनल लैंग्वेजेस में ऑडियो बुक्स, मोटिवेशनल बुक्स और बुक्स की समरी डाली है, जिसे आप चलते फिरते काम करते हुए कहीं भी कभी भी सुन सकते हैं, अपने जीवन में कुछ नया बदलाव हासिल कर सकते हैं। यूँ तो इसका प्राइस भी थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन चूंकि इन्होंने जब हमारे साथ कोलेब्रेशन की तो पी पी फिफ्टी कोड को अगर दो सौ पचास यूज़र यूज़ करते हैं तो उन्हें पूरे साल का पैकेज एक सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा। और इस तरह से दोस्तों, दिन भर के एक रुपये से भी कम खर्च करके आप अपने brain के सर्किट्स को एक नई डायरेक्शन दे सकते हैं, कुछ नया सीख सकते हैं। अब चूंकि brain हमारे लाइफ का ब्लूप्रिंट है, अब नए प्रोग्राम्स बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक माली की तरह वही एग्जाम्पल लाना पड़ेगा, पुराने सर्किट्स को उखाड़ कर फेंकना पड़ेगा और तभी आपके पास उतनी क्रिएटिव एनर्जी होगी कि आप नए सर्किट्स का निर्माण कर सको। तो उसके लिए क्या है, हमें ये समझना पड़ेगा आखिर जो हमारे brain की एक सर्किट है वो कैसे काम करती है, कैसे जिंदा रहती है। उसका भी बनावट यही है पौधे की तरह। अगर मान लो एक पौधे को पानी ना मिले, अगर सूरज का प्रकाश ना मिले, ऊर्जा ना मिले, तो क्या होगा? वो मर जाएगी। उसी तरह से हमारे brain में मान लो कि कोई लड़ाई किसी से हो गई तो हम उस बात को बार बार रिहर्स करते रहते हैं। अगर मान लो हमने कभी असफलता हासिल की तो हम आगे भी एग्जाम में यही सोचते रहते हैं कि मान लो कि फिर से असफल हो गए तो टीचर ने डांटा तो हमारा क्या होगा। इस तरह से हम पास्ट की जो अनुभव हैं, नकारात्मक अनुभव, और जो एक प्रिडिक्टेबल फ्यूचर है जो कि हम नकारात्मक अपने मन से इमेजिन करते हैं, उसी के बीच झूलते रहते हैं। और ये नकारात्मकता फिर से नकारात्मक इमोशन, नकारात्मक वाइब्रेशन और एक नकारात्मक विश्व का निर्माण करती हैं। तो अब समझना ये है कि हम इन्हें तोड़ें कैसे। इनको तोड़ने के लिए जो इन्हें ऊर्जा दे रही है वहां से ऊर्जा को हटाना पड़ेगा, और इनको ऊर्जा मिलती है हमारे अटेंशन से। तो अब हम इनसे हटाने के लिए ध्यान को, अपनी ऊर्जा को प्रेजेंट मोमेंट पे लगाएंगे। जैसे ही हम अपने अटेंशन या फोकस को प्रेजेंट मोमेंट पे लगाते हैं, ये सांस की क्रिया हो सकती है, सांसों को आप देख सकते हो जैसे हम ध्यान में करते हैं, या आप शरीर के प्रति संवेदनशील हो सकते हो, या किसी आवाज़ को ध्यानपूर्वक सुन सकते हो, माइंडफुलनेस की कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हो, बहुत सारी वीडियो मैंने बना रखी है, आप जाकर किसी एक को देखिए। इस तरह से जो ऊर्जा वहां बर्बाद हो रही थी उस मेंटल रिहर्सल में, नकारात्मक विचार क्रिएट करने में और नकारात्मक भावना बनाने में, वो ऊर्जा अब प्रेजेंट मोमेंट में है। इस तरह से ऊर्जा की कमी के कारण ये प्रोग्राम्स धीरे धीरे टूटने शुरू हो जाते हैं और आपकी ऊर्जा फ्री हो जाती है। इसका दूसरा तरीका है मेटाकॉग्निशन या अवेयरनेस। दोस्तों, आपको पता है जब नसबंदी हमारी सरकार ने लागू किया था तो कई लोगों को ज़बरदस्ती लाना पड़ता था, लेकिन फिर भी लोग इससे भागते थे। लेकिन अब जब लोगों को अवेयर कराया गया कि इसके फ़ायदे हैं, कम बच्चे होंगे, आप सेफ रहेंगे, आप बच्चों की देखभाल कर सकेंगे, तो अपने आप नसबंदी कराने वाले लोगों में वृद्धि हो गई। वही स्थिति कोरोना के वैक्सीन की थी। आपको याद होगा पहले डॉक्टरों पे मारपीट की गई, लेकिन बाद में लोग खुद से लंबी लाइन लगाकर कोरोना की वैक्सीन लेने लगे। ये पावर है जागरूकता की या अवेयरनेस की, और ये हमारे प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स से होता है, हमारे brain से होता है। अब जिन चीज़ों के प्रति आप जागरूक रहते हैं वो चीज़ें अपने आप जो नकारात्मक हैं वो टूटनी शुरू हो जाती हैं और जो सकारात्मक हैं वो मजबूत होने लगती हैं। तो आपको अपने विचारों और अपनी भावनाओं के प्रति अलर्ट रहना है। देखें कि आप अपने गोल के लिए कैसा सोचते हैं। मान लो आप ये सोच सकते हैं मेरे से तो कुछ नहीं हो सकता, मैं गुड फॉर नथिंग हूँ, मेरे से कुछ नहीं होगा। और आप कैसा फील कर रहे हैं? हो सकता है फ्रस्ट्रेशन है, गुस्सा है, तनाव है, एंग्जाइटी है। आप इनको देखते रहें और जितना ज़्यादा आप इसके अलर्ट बनेंगे, जागरूक बनेंगे, धीरे धीरे मेटाकॉग्निशन के कारण ये प्रोग्राम ऑटोमेटिकली टूटनी शुरू हो जाएंगी। क्योंकि रूल ये कहता है कि अगर आप नदी को देख सकते हो तो आप नदी से बाहर हो, और जिस प्रोग्राम को आप देखते हो वो प्रोग्राम अपने आप हील होने लगती है, सकारात्मक बनने लगती है। और मित्रों, उसके बाद आप जाकर सबसे पहले रसमलाई खाओ। वैसे रसमलाई मेरी बहुत ही फेवरेट मिठाई है और इसका कारण ये है कि आपने वो क्रिएटिव एनर्जी, वो रचनात्मक शक्ति जो कि नकारात्मकता में फंसी हुई थी, उसको फ्री कर लिया और brain की बहुत सारी ऊर्जा को अपनी मुट्ठी में कर लिया। और ये ऊर्जा ही वो करेंसी है जिससे कि आप अपने सपनों की दुनिया का निर्माण करेंगे। लेकिन रुको रुको रुको, अभी brain की रिवायरिंग बाकी है, इसलिए पूरे वीडियो को जरूर देखिए। अब समझते हैं brain के पास ऊर्जा तो बहुत ज़्यादा आ गई, लेकिन इससे अगर अपने सपनों की दुनिया को बनाना है तो इसके अंदर फिर से वो प्रोग्राम डालने पड़ेंगे जो कि आप अपनी लाइफ में रिजल्ट चाहते हैं। हो सकता है आप धनी बनना चाहते हैं, हेल्दी बनना चाहते हैं, कुछ मिस्टिकल एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, ध्यान को गहरा करना चाहते हैं, जो कुछ भी चाहते हैं उसमें से एक को चुन लेना।
उसके बाद आपको ये समझना है कि आपका brain आपके सपनों के हिसाब से बदल सकता है, और चूंकि brain ही हमारे लाइफ का ब्लूप्रिंट है, इसलिए अगर हमने brain को बदल दिया तो हमारी लाइफ हंड्रेड परसेंट बदलेगी। कहने का अर्थ ये कि न्यूरोप्लास्टिसिटी के तहत हमें अपने brain को चेंज करना है। अभी अगला स्टेप है हम अपने brain को REWIRE कैसे करें। इसके लिए कंसेप्ट समझना पड़ेगा न्यूरोप्लास्टिसिटी का। वो ये कहती है कि आपके सपनों की दुनिया को बनाने के लिए आपका brain किसी भी लेवल तक बदल सकता है। और चूंकि हम जानते हैं कि हमारा brain ही हमारी लाइफ का ब्लूप्रिंट है, और अगर हमने अपने brain को बदल लिया तो हमारी लाइफ हंड्रेड परसेंट बदल कर रहेगी। तो अब इसमें वो प्रोग्राम स्टैब्लिश करने हैं जो कि हम अपने जीवन में चाहते हैं। हो सकता है हम अमीर बनना चाहते हैं, स्वस्थ बनना चाहते हैं, नए रिश्ते को आकर्षित करना चाहते हैं, ध्यान को गहरा करना चाहते हैं, कोई अनाथाश्रम बनाना चाहते हैं, सर्विस करना चाहते हैं। जो कुछ भी आप चाहते हैं उसमें से एक को आप चुन लें। अब हम समझते हैं कि brain में ये प्रोग्राम डालेंगे कैसे। तो brain में जो प्रोग्राम बनते हैं वो अनुभव या एक्सपीरियंस से बनते हैं। और अब आपको बताता हूँ टॉप सीक्रेट, ध्यान से समझना। brain बेवकूफ़ है, ये इमेजिनेशन और रियलिटी में कोई अंतर नहीं जानता। तो अगर आप कुछ इमेजिनेशन में भी कल्पना करते हैं तो brain को यही लगेगा कि ये तो एक सच्चा अनुभव है, और वैसे प्रोग्राम आपके brain में बन जाएंगे। और इसका आप यूज़ कई सालों से कर रहे हैं। अगर मैं एग्ज़ाम में फेल हो गया तो पता नहीं मेरा क्या होगा, बिजनेस असफल हो गई तो, शादी में कहीं ख़राब लड़का मिल गया तो, ये ऐसे विचार हैं जिसके कारण कि आप अपने brain को एक नई इमेजिनेशन, नई स्टोरी बना रहे हैं, नई अनुभव दे रहे हैं और इस तरह से नए प्रोग्राम बना रहे हैं। लेकिन अभी आपने उन प्रोग्रामों को तोड़ा है, अब आपको खुद के लिए इस पर काम करना पड़ेगा और नए प्रोग्राम बनाने पड़ेंगे। अगर मैं सफल हुआ तो कौन से ऐसे लोग होंगे जो कि खुश होंगे? मैं अपने माँ बाप से कैसे मिलूंगा? वो प्रतिद्वंदी जो कि मेरे विरुद्ध थे, मैं उनसे कैसे मिलूंगा? मेरी ज़िंदगी कैसे बदल जाएगी? मेरे जीवन में नया क्या अनुभव होगा? इस तरह के विचार जब आप बार बार सोचना शुरू करते हैं तो आपका प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स इसके हिसाब से नए विचार का निर्माण करता है। ये नए विचार नई स्टोरी बनाएंगे, नया अनुभव बनाएंगे, और ये सकारात्मक विचार आपके अंदर सकारात्मक केमिकल पैदा करेंगे, इंथुजियाज्म के, होप की, खुशी की, सकारात्मकता की। और ये नए विचार और नई इमोशंस ये मिलकर आपके लिए एक सकारात्मक वाइब्रेशन बनाएंगे और क्वांटम लॉ से आपकी वो चीज़ रियलिटी में चेंज हो जाएगी। लेकिन अभी भी दो इंपॉर्टेंट स्टेप बाकी है। पहला तो ये कि जब आप ऐसा करोगे ना, आपका brain आपको कहेगा नहीं ये काम नहीं कर रहा, चलो कल से करेंगे, अभी चाय नाश्ता करके आते हैं, इसका सॉल्यूशन क्या है? क्योंकि यहीं पे निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन परसेंट लोग असफल हो जाते हैं। तो खुद को याद दिलाना है, अबे चुप कर कमीने, तेरे कारण मैंने अपने लाइफ की माँ बहन कर ली है, अभी तुझे बैठना पड़ेगा। आज से मालिक मैं हूँ, तू नहीं है। तेरी बात मैंने बहुत सुन ली, चाय नाश्ता बाद में होगा, पहले मुझे अपने जीवन को चाय नाश्ता कराना है। और आप आराम से बैठ जाएं। कुछ भी हो, पूरी तरह से आपको तन्मयता के साथ प्रैक्टिस करनी है। तब तक प्रैक्टिस करनी है जब तक कि आपके विचार सकारात्मक ना हो जाएं और आपकी फीलिंग सकारात्मक ना हो जाए। इसी तरह से बहुत सारे फिल्म स्टार्स ने किया है, इसी तरह से मैंने अपने लाइफ को चेंज की है और बहुत सारे लोगों ने जो law of attraction, brain training कर रहे हैं, उन लोगों ने प्रैक्टिस करके अपनी लाइफ को बदला है। और आपको भी आज यही कंसिस्टेंसी दिखानी है। और अंतिम स्टेप को ध्यान से समझना। अंतिम स्टेप है कंसिस्टेंसी। मित्रों, आपने देखा होगा कि कुछ पढ़ा और वो चीज़ें आप अगले दिन सत्तर प्रतिशत भूल जाते हैं। आपने संदीप माहेश्वरी साहब की कोई मोटिवेशनल बुक पढ़ी या फिर उनका लेक्चर सुना, आपको बहुत अच्छा लगा, आपने खूब मेहनत की और वो मोटिवेशन अस्सी प्रतिशत कल के लिए डाउन हो गया। क्यों? क्योंकि हमारा brain जो कनेक्शन बनाता है, अगर उसको फिर से ऊर्जा नहीं दी गई, रिपीट नहीं किया गया, तो वो कनेक्शंस वापस टूट जाते हैं। इसलिए आपको उसे बार बार प्रैक्टिस करनी है। इसलिए कहते हैं सिक्सटी सिक्स डेज या इक्कीस डेज किसी चीज़ की प्रैक्टिस करो तो वो पक्का होता है। इसलिए इसकी प्रैक्टिस बार बार करनी है। और दोस्तों, इस तरह से आप अपने ज़िंदगी को चेंज करेंगे। मित्रों, इस बात को याद रखना, चाहे आप अपने जीवन के किसी पड़ाव में हो, किसी उम्र में हो, आपने कितनी भी असफलता हासिल की है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका पास्ट क्या है। अगर आप अपने brain पे काम करने के लिए उत्सुक हैं तो आप सही में अपने फ्यूचर को बेहतर कर सकते हैं। आज से एक नई स्टार्ट कर सकते हैं और इस नई स्टार्ट से आप अपने पूरे जीवन को बदलकर लोगों के लिए भी रोल मॉडल बन सकते हैं। अब आपके लिए कुछ कॉल टू एक्शंस हैं। सबसे पहला एक्शन ये है कि एक छोटा सा कमेंट लिखकर आप मुझे इंस्पायर कर सकते हैं ताकि मैं इस तरह के वीडियोस और फ्रीक्वेंट बनाऊं। दूसरी बात ये कि पावर ऑफ सबकॉन्शियस mind, इस बुक को आप कुकू एफ एम ऐप पर जाकर डाउनलोड करिए और उसको पूरा का पूरा सुनिए, बार बार सुनिए। और तो और मित्रों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने पांच दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। हो सकता है ये उसकी लाइफ में भी कोई सकारात्मक बदलाव लाएगा। Thank you, thank you.